उत्तर प्रदेश के चंदौलिस जिले में यूपी पुलिस की ओर से एक बड़ी कारवाई की गई है चंदौलिस जिले में 30,000 लिटर शराब को रोलर और बुल्डोजर के जरिये ध्वस्त कर दिया गया है ये सारी शराब बिहार में तसकरी के लिए ले जाई जा रही थी जिसे यूपी पुलिस की टीमों ने अलग-अलग स्थानों से पकड़ा था तमाम विभागों की सयुक्त कारवाई के बाद पकड़ी गई शराब को कोल्ड के आदेश के बाद नश्ट किया जाना था बुद्वार को यूपी पुलिस के अधिकारियों ने इसके लिए हाईवे पर कई सारी बोतलों को रखा और इसके बाद इन पर रोलर चला दिया इस कारवाई का वीडियो सोशल मेडिया पर सामने भी आया है इस कारवाई को लेकर यूपी पुलिस ने अपना पक्ष रखा है जनपत चंदोली में पुलिस अधिक्चक महोदे के नर्देशन में थानों पर लंबित मालों के निस्तारण का भियान चलाया जा रहा है इसी नर्देश के क्रम में आज 28 दिसंबर को थाना सेयद राजा पर बरस 202021 के आवकारिय दिनियम के अंतरगत कुल 114 पंजिक्रित मुकदमों में जो देशी और विदेशी मजिना बरामत की गई थी आज उसका विनस्टी करण किया गया है यह 13,423 लीटर मजिरा आज थाना सेयद राजा पर विनस्ट की गई है इसमें देशी और अंग्रेजी दोनों तरह की मिद्रा शामिल है मानी नेले के आदेश के करम में एक टीम का कठन किया गया था जिसमें S.P.O. चंदौली चेत्रा दिकारी सदर इंस्पेक्टर सेयद राजा और आपकारी द्रीक्षक की टीम आपकारी द्रीक्षक टीम में शामिल दे इस टीम के द्वाराज लगवग 13,423 लीटर मजरा को विनस्ट किया गया है बता दे के बिहार में शराब बंदी के बाद UP के रास्ते हजारों लीटर शराब के सप्लाई बिहार में होती रही है UP पुलिस इसके लिए बड़ी कारवाई करती है और समय समय पर पिहार से लगने वाली राजे की तमाम सीमाओं पर शराब की ऐसी खेप जब्ध होती रही है यूपी पुलिस ऐसी शराब को नस्ट करती रहती है और इसके वीडियो भी सामने आते रहते हैं